crypto market के अंदर मामला बड़ा क्रूशियल सा हो गया है, है ना। सितंबर ऑलरेडी शुरू हो चुका है, वीक सितंबर स्टार्टिंग वीक सितंबर से हुई है, लेकिन हम डिस्कस कर चुके हैं जैसे जैसे एंड की तरफ जाएंगे वहाँ चीज़ें ठीक हो सकती हैं। लेकिन bitcoin का प्राइस स्टार्टिंग में बस गेम कर रहा है तो नीचे के कर रहा है। पचपन हज़ार, fifty five thousand seven hundred dollar यहाँ पे bitcoin का प्राइस फिर से हिट हो चुका है। और अगर आप देखोगे bitcoin ने फिफ्टी फाइव थाउजेंड डॉलर, अगर हम यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम में चलें तो कल भी लेवल हिट किए थे फिफ्टी फाइव थाउजेंड डॉलर्स के, लेकिन क्लोजिंग हुई, प्राइस बढ़ा, पंप डंप लिक्विडेशंस कल हुए लॉन्ग शॉर्ट के, आज फिर से लॉन्ग्स वालों को लिक्विडेट किया। तो bitcoin ना इन इस रेंज में सत्तावन अट्ठावन पे जो ट्रेड लग रहे थे उनको लिक्विडेट किया, यहाँ पे जो ट्रेड लग रहे हैं ना लॉन्ग्स के, उनको bitcoin अभी क्या कर रहा है, लिक्विडेट कर रहा है, सफाया कर रहा है। एक माहौल ऐसा क्रिएट कर रहा है कि bitcoin कहीं ना कहीं जब तक यहाँ से अच्छे खासे शॉर्ट के ट्रेड नहीं लगते मे बी bitcoin जंप ना करे। लेकिन ग्यारह सितंबर को आने वाले हैं सीपीआई डेटा और अट्ठारह को है एफओएमसी। तो हमें जो इस टाइम पे मार्केट की पॉसिबिलिटीज़ लग रही हैं वो थोड़ा बहुत छोटा मोटा पंप डंप होता रहेगा मार्केट, लेकिन जो एक अगर बुलरन के लिए तैयारी करनी है, बुलरन जैसा पंप करना है, सत्तर को हिट करना है, तो वो हो सकता है अट्ठारह सितंबर के बाद ही हो, ठीक है। सीपीआई और एफओएमसी की डेट डिसीजन के बाद ही bitcoin में पंप आए। तो ग्यारह और अट्ठारह को हमको डिसीजन का भी वेट करना पड़ेगा, क्या सीपीआई नंबर्स आते हैं। तो bitcoin अभी जो चल रहा है वो चल रहा है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड डॉलर पे वापस आ गया। और वीकली कैंडल अगर आप देखेंगे तो bitcoin कहीं ना कहीं इन्हीं लेवल्स पे घूम रहा है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा टाइम bitcoin टिक नहीं सकता कभी भी यहाँ से, है ना। तो हो सकता है इस वीक bitcoin यहाँ नीचे ही क्लोजिंग दे हमको, तो वेट कीजिए एफओएमसी और सीपीआई का, चीज़ें आपको डेफिनेटली ऊपर जाती दिखेंगी जिस तरह का चार्ट चल रहा है, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे Neiro कॉइन के बारे में। कल हमने बात की थी तो कल ये एक सौ चालीस परसेंट चल रहा था, लेकिन कल से लेके आज भी अगर हम देखें, आज भी इसकी कीमतें और सौ परसेंट बढ़ गई। कल इसने ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव तक की रेंज हिट की थी। अगर मैं थोड़ा टू आवर के टाइम फ्रेम पे चलूँ, ठीक है, तो आप समझ पाओगे यहाँ पे। और आज इसने zero point zero eight three six तक हिट कर लिया, मतलब आप देखो तीन सौ परसेंट की रैली आ गई है ऑलमोस्ट। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू थ्री के लो लगा दिए थे, वहाँ से इसका पंप आ गया zero point zero eight three six तक। और तीन सौ परसेंट कीमतें कल से लेके जिन लोगों ने यहाँ नीचे के लेवल पे बाय किया, तीन सौ परसेंट का प्रॉफिट है ना। तो एक हार्ड पंप Neiro में वेल्स का चल रहा है। सबसे आ, पहली अपडेट है मास्टर कार्ड की तरफ से। Mastercard launches crypto debit card in Europe, allowing users to spend from self custodial wallets at 100 million merchants. Mastercard, Visa, PayPal सब crypto के लिए पॉजिटिव हैं और मास्टर कार्ड यहाँ पे crypto डेबिट कार्ड लेके आ रहा है। crypto डेबिट कार्ड है ये, कहाँ लेके आ रहा है? यूरोप में, जिसके अंदर यूज़र्स को अलाउ किया जाएगा कि वो अपने सेल्फ कस्टडियल वॉलेट से स्पेंड कर पाएंगे, crypto पेमेंट्स कर पाएंगे, ठीक है, एट 100 मिलियन मर्चेंट्स, 100 मिलियन मर्चेंट्स। बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पे मास्टर कार्ड की तरफ से। नेक्स्ट अपडेट है ट्रॉन के मीम कॉइन लॉन्चर की तरफ से, जिसका नाम है सन पंप, और सन बूस्ट की अनाउंसमेंट की थी कि लेके आ रहे हैं और फाइनली सन बूस्ट को लाइव कर दिया है सन पंप ने। We are excited to share that the anticipated Sun Boost feature has officially launch. इन्होंने सन बूस्ट को लॉन्च कर दिया ऑफिशियली और bringing with it the first yield farming pool. First yield farming pool यहाँ पे जो है, जिसको आप सन बूस्ट भी कह सकते हो, और user can stake in the Sun Dog T R X pool to earn Sun Dog rewards. तो ये सारा काम सन बूस्ट का है, ठीक है। And the launch of Sun Boost marks a new chapter in the Tron meme season. एक नया चैप्टर यहाँ पे खोल दिया है सन पंप ने ट्रॉन। नेक्स्ट अपडेट फ्लॉकी इनू का जो होल्डर्स हैं उनको सीमन कैट एयर ड्रॉप मिला था और परफेक्ट न्यूज़ कॉइन रैबिट की तरफ से सीमन कैट यानी cat is now available for swaps on Coin Rabbit, ठीक है। तो कैट को यहाँ पे स्वैपिंग के लिए अपने प्लेटफॉर्म पे एक तरह से लिस्ट कर दिया, अवेलेबल कर दिया कॉइन रैबिट ने। नेक्स्ट हम बात करेंगे 15 blockchains by total transactions in August. ऐसी 15 blockchains by total transaction in August. तो टोटल ट्रांजैक्शन की लिस्ट में सोलाना सबसे ऊपर है, 1.1 बिलियन ट्रांजैक्शंस हुए। Aptos 578 million, Tron DAO TRX 225 million, Near Protocol 198 million, C Network 127, Base 121, 105, BNB Chain 103 million, Sui Network 93 million, Matic 80 million यहाँ पे इंजेक्टिव है। उसके बाद नंबर आता है आर्बिट्रम का, ठीक है, और आर्बिट्रम 56 मिलियन के साथ, Ton 45 million, ethereum 33 million, Celo 33 और ब्लास्ट 30 मिलियन। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे सोनी और सैमसंग को लेके, दोनों ही एक बड़े प्लेयर्स हैं, ठीक है, बिग कंपनीज हैं और बिग ब्रेकिंग यहाँ पे Samsung officially enter crypto and bitcoin space. Samsung and Sony To partner in their upcoming big crypto firm and blockchain. तो बिग, बिग crypto फर्म और ब्लॉकचेन को लेके यहाँ पे एक पार्टनरशिप सैमसंग और सोनी के बीच में, और सैमसंग और सोनी का नाम अब crypto में भी आ रहा है, है ना। और I think हमने सैमसंग सोनी की पहले भी बात की है, एक्सचेंज भी लॉन्च करने की तैयारी है I think Samsung की, ठीक है। अब वो कब होगा कैसे होगा वो टाइम बताएगा, लेकिन ये बड़ी अपडेट सैमसंग सोनी भी crypto को एक्सप्लोर कर रहे हैं कहीं ना कहीं। डॉग्स के प्राइस गिर रहे हैं, लेकिन Binance ने यहाँ पे कुछ अनाउंस किया। Binance future will launch Dogs USD perpetual contract, जिसकी डेट है 10 सितंबर की। नेक्स्ट अपडेट है ट्रैवला और स्काई स्कैनर को लेके। स्काई स्कैनर की अगर हम बात करें, Skyscanner a global travel market place जिसका नाम है Skyscanner has partner with Travala, a blockchain based platform Travala dot com to provide hotel bookings using more than 100 cryptocurrencies. This is crypto adoption, है ना, ये crypto एडॉप्शन ही है। ट्रैवला तो था ही, ट्रैवला से तो आप कर ही सकते थे, लेकिन ट्रैवला के साथ साथ अब स्काई स्कैनर ने भी हाथ मिला लिया है और 100 cryptocurrency से भी आप जो है होटल बुकिंग कर सकते हैं स्काई स्कैनर और ट्रैवला के ज़रिए, ठीक है, वो भी cryptocurrency के ज़रिए। लास्ट एंड फाइनल अपडेट है आवे को लेके। आज आवे की अच्छी खासी शॉपिंग हुई है और पिछले कई दिनों से हो रही है, और आज भी दो वेल्स टूट पड़ी आवे पे। Two whales bought 16,592 Aave 2.2 million dollars के 30 मिनट्स एगो। ये मॉर्निंग का अपडेट है। आज 16,500 आवे खरीदे इन दो वेल्स ने 2.2 मिलियन डॉलर्स के। आज की इस वीडियो करेंगे यहीं पे एंड बाकी अपडेट्स नेक्स्ट वीडियो में। और किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।